हे फैमिली, मैं रश्मि स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल statesflavor पर। गाइस, पकोड़े खाना हम सबको पसंद है, है ना? लेकिन अगर पकोड़े sweet corn से बने हो तो मज़ा ही दोगुना हो जाता है। तो आज हम बनाने वाले हैं sweet corn की पकौड़े। इसे बनाना बहुत आसान है और इस खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो देर क्यों, शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सर और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बिल्कुल मत भूलिए। जो चीज़ हमें रिक्वायर है वो देख लेते हैं। तो एक बड़े बाउल में यहाँ पे sweet corn लेके रखी हूँ और ये उबला हुआ नहीं है। एक छोटे बाउल में और एक sweet corn लेके रखी हूँ सेम वाला। इसमें हमें पेस्ट बनाना है sweet corn की बाइंडिंग के लिए। तो और मैं यहाँ पे एक आधी शिमला मिर्च को छोटे छोटे पीस में कट करते हुए यहाँ पे रखी हूँ। दो चम्मच मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है जो कूटी हुई मैंने लेके रखी हूँ। आप चाहे तो पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक हरी मिर्च है बारीक कटी हुई और ये थोड़ी सी कड़ी पत्ता, इसे मैंने तोड़ दिया है, छोटे छोटे टुकड़े कर लिया है। ये फ्रेश धनिया पत्ता है। ये एक प्याज है जिसे बिल्कुल छोटे छोटे पीस में आपको कट करना है। ये तीन चम्मच बेसन है और ये डेढ़ चम्मच करीब कॉर्नफ्लोर है। पकोड़े को तलने से पहले हमें ये जो sweet corn छोटे वाले बाउल लिए थे ना, उसको ग्राइंड कर लेंगे। तो इसमें हमें कोई पानी ऐड नहीं करना है, बस सिंपल सा एक इस, इसका एक पेस्ट बना देना है। तो चलिए फिर इसका पेस्ट बना लेते हैं। ये देखिए हमारी sweet corn की पेस्ट बिल्कुल तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं मैं इसमें कोई भी पानी ऐड नहीं किया है। तो चलिए फिर नेक्स्ट प्रोसेस शुरू करते हैं। तो हमें एक बाउल लेना है, इसमें sweet corn को डाल देते हैं और जो पिसी हुई sweet corn है उसे भी ऐड कर लेते हैं। साथ साथ जो भी चीज़ हमने लिए थे, जैसे कि ये बेसन हो गया, कॉर्नफ्लोर, ये अदरक लहसुन का पेस्ट, ये प्याज, धनिया पत्ता, कड़ी पत्ता और ये हरी मिर्च और शिमला मिर्च। अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। आधी चम्मच स्वाद अनुसार नमक, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ी सी काला मिर्च का पाउडर है ये, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच गरम मसाला। अपनी स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं। मैं थोड़ी सी स्पाइसेस इधर कम ले रही हूँ। इसे अच्छे से मिला दें, स्पून में हो या हाथ में अच्छे से मिलना चाहिए ये, ताकि अच्छे से बाइंडिंग हो। इसमें कोई पानी ऐड ना करें। वैसे जो sweet corn के पेस्ट डाले थे वो काफ़ी गीला था, तो बस उसमें ही ट्राई करें कि इसे अच्छे से मिक्स कर ले। तो मैं इसे स्पून से मिक्स कर रही हूँ। ये देखिए, तो आप भी आपकी कंफर्टेबल से इसे अच्छे मतलब अच्छी तरह से मिक्स कर ले। मैंने गैस पे कढ़ाई रख दिया है, ये गर्म है। अब तेल डालते हैं जैसे रिक्वायर है फ्राई करने के लिए, और तेल को ना हमें अच्छी तरह से गर्म होने देना है। तेल गर्म होने के बाद छोटे छोटे बॉल बना के आपको तेल में डालना है। ध्यान से डालें और जितनी आ सके कढ़ाई पे आप उतनी ही डालें। और जैसे ही आप पकोड़े डाल देते हो, इसके बाद गैस की फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम कर दें ताकि अच्छे से अंदर से पक भी जाए और फिर क्रिस्पी भी बन जाए। एक मिनट ना उसे ऐसे ही फ्राई होने देना है, उसके बाद फ्लिप करें, नहीं तो जल्दी जल्दी कर लेंगे तो ये चिपक भी जाता है स्पेचुला पे, कढ़ाई पे, या फिर टूट भी जाता है। इसलिए एक मिनट उसे आराम से फ्राई होने दें, एक से दो मिनट। उसके बाद हम धीरे धीरे करके फ्लिप करेंगे।
पकौड़े की कलर देख सकते हैं किस तरह से चेंज होने लग गया है, लेकिन हमें इसे और भी फ्राई करना है क्योंकि हमें बिल्कुल क्रिस्पी वाला चाहिए। ये देखिए पकौड़े की कलर किस तरह से बन गया है, अच्छे से तल गया है ये और हमें इसे कुछ नहीं छेड़ना, ये बहुत ही क्रिस्पी नज़र आ रहा है। बस अभी आराम से इसे निकाल के प्लेट में रख लेंगे। तो एक टिश्यू पेपर के ऊपर रखें ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल होती है वो थोड़ा ऑब्जर्व कर ले टिश्यू पेपर। तो मैं सारे पकौड़े निकाल दे रही हूँ इसमें और जो बाकी है उसे भी थोड़ा फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल सेम प्रोसेस में ही हमें इसे भी फ्राई करना है, तो इसे फ्राई करके आपसे मिलती हूँ। तो दोस्तों आज की हमारी ये easy and quick snacks recipe corn के पकौड़े बन के बिल्कुल तैयार है। आपने देखा ना कितनी आसान से और बहुत जल्दी बन के तैयार हो गया है ये। आप भी एक बार इसे बनाएं, वैसे इसकी टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, बच्चों को भी पसंद आने वाला है। आप इसे केचप के साथ, हरी चटनी के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आप भी इसे बनाएं और गर्मा गर्म चाय के साथ इस पकौड़े की मज़ा लें। अगर आज की वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सर और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन को हिट करके ऑल पे सिलेक्ट कर ले ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। फिर मिलते हैं दोस्तों एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.